वर्निंग स्वागत है आप सभी साथियों का आपके अपनी यूट्यूब चैनल में उनतरजार सिच्छक भरती में अड़ सट सो सीटों का मामला उत्तरकुंजी प्रक्रण का मामला बिंच का पता नहीं कैसे होगी सुनवाई एक बड़ा सवाल एक बड़ा मुद्दा आपके म में एक भैसा बना हुआ है तो उस चीज से बातचीत करेंगे तो फटा फट जुड़ेंगे आप सभी साथी कि किन कारणों से अभी आपड़ेट नहीं हो पाया है कब तब आपड़ेट हो जाएंगी चीजे यह भी हम आसपस्ट करेंगे तो चलिए सीदा लेके चलते हम केस क स्टेटस की तरफ की केस की स्टेटस में क्या कुछ आपड़ेट करके आया है तो यह दो पहला केस आपकी स्क्रीन पर मैंने दिखाया है यह है 13 156 2020 यह है आपको पता है अड़ सट सो सीट मामले का हाइलाइट केस इसकी फस्ट हीरिंग देखेंगे आप तो यह लगबग वह दिर्स के नाम से यह मामला है अच्छा ऐसा क्यों अपडेट कर रहे हैं कि यहां पर सो नहीं कर रहा है उसके पीछे प्रमुक रीजन यह है कि आपको पता है कि रोस्टर में हुआ है बदलाओ इसके पहले पंकत सर सुन रहे थे उनको भीज दिया गया है लहाबाद तो अब जो नई बेंच बनी है सर्विस मैटर के लिए उसमें यह मामला जाएगा छुट्टी भी चुकी है आज या कल जो है यह अपडेट हो जाएगा तीन को होगी आपकी हीरिंग तो इसके लिए रहे निश्चेंत अब बात करते हैं कि हम सिधा उत्तर कुंजी प्रकरण में भी दिक्कते आपको हो रही है और उत्तर कुंजी में दिक्कत कहा हो रही वो भी दिखाते हैं यह सब तो आपने देखाई होगा आपको पता हो ठीक है तो यहां तो बेंच क्लियर है बेंच को लेकर कि यहां पर किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है लेकिन दिक्कत कहा है दिक्कत हो जाएगा इसके लिए आप सब बिलकुल निश्चेंतर है बेंच में वही रहेगी आपकी वही सी बेंच में मामला सुना जानाएगा इसमें दिक्कत नहीं है तो दोनों मामले जो है तीन तारी को बड़े मामले सायद उत्तर कुंजी और 68 सो का बहुत कुछ परिवर्तन हो सक सकता है अगर सरकार दोनों मामले पर खड़ी हो करके अपना व्यूज है वह क्लियर कर दें कि वह करना क्या चाहते हैं दोनों मामलों पर तो सारा संकट खतब हो जाए और जितने भी अब बिरती हैं उनके लिए थोड़ा सजा सुकून का पल मिल जाएगा तो मिलते रहेंगा हमारे साथ चैनल पर तब तक क्लैपस होई साथियों का बहुत बहुत दून